तो आदाब, नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं आपका अपना ठाकुर प्रखर सिंह और रात के दस बज चुके हैं और कहानी का जो सिलसिला है, एक बार फिर से उसी क्रम में एक दूसरी कहानी के साथ आपके सामने प्रस्तुत हुआ हूँ। और आज की कहानी के न कुछ आगे कहूँगा, न कुछ पीछे कहूँगा, न ही कहीं और की कोई बात करूँगा, क्योंकि आज की जो कहानी है, ये कहानी एक ऐसी कहानी है कि जब भी हिंदुस्तान की टॉप कहानियों की बात की जाती है, टॉप ऐसी मर्डर मिस्ट्री की बात की जाती है जिसको सुलझाना एक तरह से नामुमकिन था। किसी को भी नहीं उम्मीद थी कि ये केस कैसे सुलझेगा, कब सुलझेगा, सुलझेगा भी या नहीं सुलझेगा। उसके बावजूद भी पुलिस अपने ज़हन दिमागता का प्रयोग करती है, अपने उस शार्प माइंड का उपयोग करती है और केस को जब सुलझाती है और लोगों के सामने लाती है। और ये कहानी एक ऐसी कहानी भी है जिसमें जो कुछ हुआ था, इन सारी चीज़ों से ज़्यादा चर्चा तो पुलिस के काम करने के तरीके की हुई थी कि पुलिस ने आखिर ये केस सुलझाया कैसे। आज की कहानी एक ऐसी कहानी है जिसका संबंध सीधा सीधा नोटबंदी से है। शायद अगर नोटबंदी ना हुई होती तो भी ये कहानी न सुलझ पाती। आज की कहानी एक ऐसी कहानी है जिसे सुलझाने के लिए न पुलिस पे कोई प्रेशर था, ना ही कोई दबाव था, न कोई सबूत था, न कोई सुराग था। फिर भी पुलिस ने जिस तरीके से इस केस को सुलझाया, ऐसी मिसाल हमारे देश में महज 10 या 15 होंगी। आज की कहानी केरल की है। कहानी केरल में एक जगह लगती है एर्नाकुलम। जो लोग वॉलीबॉल वगैरह के शौकीन होंगे उन्हें एर्नाकुलम का नाम बहुत अच्छे से पता होगा। वहाँ की एक टीम है, उस टीम के कई प्लेयर ऐसे हैं जो हमारे इंडियन टीम में पार्टिसिपेट करते हैं, चाहे वो जेराम विनीत हों, चाहे अजीत लाल हों। ये सारे लोग एर्नाकुलम की टीम से खेलते हैं। कहानी उसी एर्नाकुलम की है। कहानी एर्नाकुलम में एक गांव लगता है कुंबलम। दरअसल 8 जनवरी साल 2018 को नदी किनारे एक बॉक्स, एक नीले रंग का ड्रम जो शायद कई सालों से वहां पड़ा हुआ था। मछुआरों को उस ड्रम के प्रति एक अजीब सा आकर्षण होता है। उन्हें लगता है कि ये ड्रम कई सालों से यहाँ पड़ा हुआ है, इससे बड़ी अजीब सी बदबू भी आ रही है कि उन्हें इस ड्रम को खोला जाए, देखा जाए कि इसके अंदर ऐसा क्या है। लिहाजा वो मछुआरे उस ड्रम के पास जाते हैं, लेकिन जैसे ही ड्रम के पास जाते हैं तो उस ड्रम से इतनी तेज़ दुर्गंध आ रही थी कि मछुआरों को डाउट होता है कि इस ड्रम में कुछ ऐसा ज़रूर है जो सड़ रहा है और ये सड़न किसी मांस की है। लिहाजा वहाँ के मछुआरे थोड़ा सा जागरूक थे, खुद ना खोलते हुए पुलिस का बुलाने का फैसला करते हैं। पुलिस भी ऐसी बात सुन के वहाँ पे आती है। मछुआरे बताते हैं कि साहब ये ड्रम 2 सालों से यहाँ पड़ा हुआ है, लेकिन अब धीरे धीरे इससे बदबू आ रही है। थोड़ा सा अजीब लग रहा है कि जिस ड्रम को हम 2 सालों से देख रहे हैं उस ड्रम से आज अचानक से अजीब सी बदबू क्यों आ रही।
लिहाजा आपके सामने इस ड्रम को खोलते हैं, जो कुछ निकलता है आप भी देखिए, पता नहीं इसके अंदर क्या निकलता है। अब मछुआरे, पुलिस वाले, ये सारे लोग बड़े कौतूहल मन से उस ड्रम को खोलते हैं। कायदे से ड्रम खुलता भी नहीं, उस ड्रम को काटते हैं और जैसे ही काटते हैं अंदर कंक्रीट, सीमेंट, ये सारी चीज़ें निकलती हैं। अब कंक्रीट से, ईंट से या फिर पत्थरों से तो ऐसी बदबू पॉसिबल नहीं थी। यानी जो बदबू आ रही थी वो बदबू इस कंक्रीट, इस ईंट और इस पत्थर के बीच कुछ ऐसा छुपा हुआ था जिससे यह बदबू आ रही थी। लिहाजा पुलिस वाले इन मछुआरों से कहते हैं कि इस कंक्रीट को आप तोड़िए, मंगायदा जो सामान वगैरह चाहिए होता है वो सारी चीज़ें मंगाते हैं। और मछुआरे भी बड़े आतुरता के साथ उस कंक्रीट को तोड़ते हैं, लेकिन तोड़ने के बाद जैसे ही वो कंक्रीट टूटता है, साथ ही ऐसा कुछ दिखता है उस कंक्रीट के अंदर से कि शायद इन मछुआरों का हौसला भी टूट जाता है। दरअसल उस कंक्रीट के अंदर से कुछ इंसानी बाल, एक चांदी की चैन, एक अंडरगारमेंट, एक खोपड़ी और एक पैर की हड्डी मिलती है। अब यह चीज़ देखने के बाद मछुआरे अचानक से पीछे हटते हैं। अब यहाँ से काम पुलिस का था। पुलिस वाले फ़ौरन सारी चीज़ों को कब्जे में लेते हैं। मामला जंगल की आग की तरह फैल भी जाता है कि एक ड्रम जो दो सालों से नदी किनारे पड़ा हुआ था, उसे जब दो साल बाद खोला गया तो उसमें से एक चांदी की चैन निकली, एक पैर की हड्डी निकली, एक खोपड़ी निकली, कुछ बालों के गुच्छे निकले और कुछ करेंसी नोट निकले जो हिंदुस्तान के नोट थे, 500 के नोट थे। अब ये मामला धीरे धीरे तूल पकड़ता रहा। मीडिया में भी ये खबर पहुंची कि दो सालों से एक ड्रम के अंदर एक लाश कैद थी। अब ये लाश किसकी थी किसी को पता नहीं था। दो सालों तक वो सड़ती रही। सड़ने के बाद जब उसमें से कहीं से सुराख हुआ, बदबू बाहर आई, तब लोगों ने खोला तो ये सारी चीज़ें निकली। तो ऐसी चीज़ सुनने के बाद चाहे मीडिया वाले हों चाहे आसपास के लोग हों, तरह तरह की बातें करते हैं। लोगों में कौतूहल मचता है कि ये बॉक्स कहाँ से आया होगा, क्योंकि दो साल पहले अगर किसी ने ला के रखा भी होगा तो किसी ने देखा नहीं होगा। अब ये मरने वाला कौन था ये भी पता करना था। साथ ही चूंकि लाश किसी ड्रम से निकली थी तो ये मामला नेचुरल डेथ का तो था नहीं, मामला कत्ल का था। अब पुलिस वाले इस लाश को कब्जे में लेते हैं। कब्जे में लेने के बाद जब पोस्टमार्टम के लिए भेजते हैं तो लगातार तीन दिनों तक इस पूरी बॉडी का पोस्टमार्टम होता है। साथ ही इस बात की जांच की जाती है कि ये मरने वाला लड़का है या लड़की है, मरने वाली की उम्र क्या है, मरने की वजह क्या रही होगी। क्योंकि सबसे पहले विक्टिम का पता करना था, उसके बाद ही इसके कातिल का पता करना था।
लिहाजा जो फॉरेंसिक लैब वाले थे, तरह तरह के प्रयोग, तरह तरह की चीज़ें जो एक खोपड़ी मिली थी उस खोपड़ी पे करते हैं और तीन चार दिन की कड़ी मशक्क़त के बाद एक कंक्लूज़न देते हैं और इस कंक्लूज़न में महज एक बात बता पाते हैं कि मरने वाली की उम्र 40 से 50 साल की है और मरने वाली एक लड़की है। अब पुलिस के पास सबूत के नाम पे, सुराग के नाम पे, जानकारी के रूप में महज दो तीन चीज़ें थी। पहला कि मरने वाली लड़की है, दूसरा कि मरने वाली की उम्र महज 40 से 50 साल के बीच है। अब उतनी बड़ी हमारे हिंदुस्तान की आबादी, अब यहाँ से एक 40 साल की मरी लड़की को, 40 साल की मरी महिला को खोजना कि किसके घर की मरी है, क्योंकि ये दो तीन सालों से वहाँ पड़ा था तो दो तीन सालों में पता नहीं कितनी कंप्लेन आई होंगी, क्या कुछ हुआ होगा। ना कोई सबूत था, ना कोई सुराग था, ना ही कोई कातिल ने वहाँ गलती की थी। अगर गलती की भी होगी तो दो सालों में उस गलती पे इतनी मिट्टी पड़ गई होगी, इतना पानी पड़ गया होगा कि उस क्राइम सीन से भी कुछ नहीं मिल सकता था। लिहाजा अब पुलिस वालों को या फिर कहें फॉरेंसिक वालों को जो कुछ केस सुलझाना था वो इसी खोपड़ी, इसी उम्र और जो कुछ सामान मिले थे, चाहे वो अंडरगारमेंट रहा हो, चाहे वो सोने की चैन रही हो, चाहे जो नोट मिला था वो रहा हो, चाहे जो जांघ की या फिर कहें तो पंजे की हड्डी जो मिली थी वो रही हो। पुलिस वाले, फॉरेंसिक लैब वाले इन्हीं सारी चीज़ों को बारीकी से बार बार चेक करते हैं और बार बार चेक करने के दौरान दो तीन चीज़ें मिलती हैं। पहली चीज़ कि जो नोट था वो पुराना 500 का नोट था, यानी इस लड़की का या फिर इस महिला का जो कत्ल हुआ था वो नोटबंदी के पहले हुआ था। यहाँ से एक कंक्लूजन निकला कि मरने वाला 2016 में ही मर चुका है। अब कायदे से कहें तो ये कंक्लूजन पुलिस वालों की परेशानियां बढ़ाने वाला था, क्योंकि जिसका कत्ल 2016 में हुआ हो, 2016 से जिसकी कोई कंप्लेन ना दर्ज हुई हो, ना ही ऐसा कोई डाटा मैच करने वाला उनके पास कोई सिस्टम है, तो आखिर इस कातिल को या फिर इस मरने वाले को खोजा कैसे जाए। पुलिस वाले, क्राइम ब्रांच वाले जब ये केस सुलझा के थक जाते हैं, उन्हें कहीं से कोई सफलता हासिल नहीं होती, तो फाइनली ये केस एक ऐसे ऑफिसर के अंडर जाता है जो ऐसे केसों को सुलझाने में पूरे हिंदुस्तान में मशहूर था। दरअसल उस अफसर का नाम सीवी टॉम था। सीवी टॉम एक जाने माने इन्वेस्टिगेटिंग अफसर हैं, अच्छे अच्छे केसों को सुलझा चुके हैं। जो केस शायद किसी से नहीं सुलझा सुलझ सकता था उस केस को सुलझाने में सीवी टॉम को बुलाया जाता है। और इसी क्रम में ये केस भी जब सीवी टॉम को हैंडओवर किया जाता है, सारे लोग अपना हाथ खड़ा करते हैं, सीवी टॉम से कहते हैं कि सर आप इस केस को सुलझाइए।
तो सीबी टॉम जो भी सारी चीज़ें मिली थी उनको बारीकी से जीरो इन करते हैं और सबसे पहले फॉरेंसिक टीम के पास जाते हैं और कहते हैं कि जो हड्डी मिली थी या फिर जो कपड़े मिले थे, जो बालों का गुच्छा मिला था, आप उनको बारीकी से चेक कीजिए, देखिए उसमें कुछ ऐसा संदिग्ध या फिर कोई ऐसी चीज़ अगर मिल जाए जिससे इस केस में मदद हो सकती हो तो शायद हमारा काम आसान हो जाएगा। अब ये ऑर्डर जब सीबी टॉम देते हैं तो कायदे से उस खोपड़ी की, उस पैर की हड्डी की और बाकी सारी चीज़ों की फिर से जांच कराई जाती है। और इस जांच में 8 तारीख को ये लाश मिली थी, 18 तारीख को जहां पोस्टमार्टम हुआ था वहां से एक फ़ोन सीबी टॉम के पास जाता है। फ़ोन करने वाला डॉक्टर बताता है कि सर, जो मरने वाली महिला है उसके पैर की हड्डी में एक 6.6 सेंटीमीटर के एक स्क्रू मिला हुआ है। बहुत संभव है कि इस महिला का कुछ एक्सीडेंट कभी हुआ रहा होगा, पैर की हड्डी टूट गई होगी और इसी हड्डी को जोड़ने के लिए एक स्क्रू लगाया गया। अब कायदे से देखा जाए तो ये कोई बहुत बड़ी लीड नहीं थी, ये कोई बहुत बड़ी सफलता भी नहीं हुई थी, लेकिन पुलिस इसी एक सफलता की वजह से अब पूरे के पूरे केस को सुलझाने वाली थी। जब ये खबर सीबी टॉम के पास जाती है तो सीबी टॉम फौरन कहते हैं कि आप पता कीजिए कि ये स्क्रू किस कंपनी का है, इस स्क्रू पे क्या कुछ लिखा है या फिर किसी संस्था का नाम लिखा है या फिर किसी हॉस्पिटल का नाम अगर लिखा मिल जाए तो शायद हमारा काम आसान हो जाए। अब ये बात जब पोस्टमार्टम करने वाला डॉक्टर सुनता है तो उस स्क्रू को बारीकी से चेक करता है। उसे दिखता तो है कि कुछ लिखा है, लेकिन क्या लिखा है, कौन सा लेटर है, ये चीज़ उसके पास ऐसी कोई टेक्नोलॉजी थी ही नहीं जिससे पढ़ सके, चेक कर सके कि इस पर क्या कुछ लिखा है। लिहाजा फिर से सीबी टॉम के पास फ़ोन जाता है। फ़ोन करने वाला डॉक्टर कहता है कि साहब कुछ तो लिखा है लेकिन हम इसे पढ़ नहीं सकते, हमारे पास इतनी हाई रेजुलेशन की कोई स्टेथोस्कोप या फिर ऐसी कोई चीज़ नहीं है जिससे हम चेक कर सकें, जिससे हम पढ़ सकें। लिहाजा एक ऐसी दूरबीन या फिर एक ऐसा यंत्र सीबी टॉम मैनेज करते हैं जिसका रेजुलेशन बहुत हाई रहा हो। ये सारी चीज़ें मैनेज करने के बाद 20 तारीख को फिर से उस स्क्रू को पढ़ा जाता है और स्क्रू पे लिखा था पिटकार, यानी ये स्क्रू पिटकार कंपनी का था। अब पुलिस को लगता है कि चलो ये मामला सुलझ गया, पिटकार अगर आसपास कोई हॉस्पिटल होगा वहाँ जाएंगे, डाटाबेस चेक करेंगे। बहुत कम चांस हो ऐसे होते हैं, बहुत कम ऐसे मामले होते हैं जिसमें ऑपरेशन में ये सारी चीज़ें लगाई जाती हैं। किसके पैर की हड्डी में लगाया गया, अगर ये बात हम मैच कर ले जाएंगे तो मामला कहीं ना कहीं सुधर सकता है, खुल सकता है। लिहाजा सबसे पहले जो पुलिस वाले थे और जो सीबी टॉम की टीम थी वो इस पिटकार कंपनी के बारे में पता करते हैं, पता करते हैं, सारी छानबीन करते हैं, लेकिन यहाँ से जो कंक्लूजन निकलता है वो कंक्लूजन भी काफ़ी निराशाजनक था। दरअसल ये कंपनी पुणे बेस्ड कंपनी थी, यानी ये कंपनी पुणे से अपने सारे सामान को पूरी दुनिया में सप्लाई करती थी।
इसने किसको सप्लाई किया था, कितने अमाउंट में किया था, इस बात का भी कोई रिकॉर्ड नहीं था। कब सप्लाई किया था, किस हॉस्पिटल में इस महिला का सर्जरी हुआ था, किस हॉस्पिटल में सारी चीज़ें हुई थी, इस चीज़ का भी कोई रिकॉर्ड नहीं था। लिहाजा सीबी टॉम जाते हैं, उस कंपनी में बात करते हैं, एक टीम पुणे पहुंचती है। बातचीत जब होती है, सारी चीज़ें जब पूछताछ करते हैं तो कंपनी वाले कहते हैं कि साहब देखिए, ऐसे तो 2016-17 में कब कहाँ हमने क्या दिया, किस जगह पे सप्लाई हुई, ये सारी चीज़ें तो बताना बड़ा मुश्किल है, लेकिन अगर कुछ आप डिटेल दे सकें, कोई और चीज़ बता सकें तो शायद हमारे लिए आसानी हो। पुलिस वाले अब सारी चीज़ जो उन्हें लगता है कि ये चीज़ें मैच कर सकती हैं, वो सारी चीज़ बताते हैं और साथ में कहते हैं कि इस लड़की की लाश एर्नाकुलम में मिली है। तो जब ये बात पुलिस वाले बोलते हैं तो फिर जो पिटकार कंपनी के मैनेजर थे वो अपने डाटाबेस को खंगालते हैं और इस डाटाबेस को खंगालने के बाद कहते हैं कि 2016 में हमने 161 ऐसे स्क्रू पूरे हिंदुस्तान में सप्लाई किए थे, जिसमें से 155 महाराष्ट्र और गुजरात में सप्लाई हुए और 6 जो थे वो एर्नाकुलम में सप्लाई हुए। अब कायदे से यहाँ से एक ऐसी लीड मिली थी जिससे अब ये केस शायद सुलझ सकता था। लिहाजा छः ऐसी जगह जहाँ सप्लाई हुआ था, पुलिस वाले फ़ौरन रिकॉर्ड को कलेक्ट करते हैं और कलेक्ट करने के बाद उन छः हॉस्पिटल जो कि एर्नाकुलम में थे वहाँ जाते हैं। जाने के बाद पूरे 2016 का डाटाबेस चेक करते हैं कि आपने किसको लगाया था, क्या लगाया था। उन छः मरीजों का एड्रेस लेते हैं। एड्रेस लेने के बाद सारे घरों पे जाते हैं, सारे लोगों से मिलते हैं। तो पांच लोग तो मिल जाते हैं, लेकिन एक महिला जिसका नाम शकुंतला था, लगभग तिरपन चौवन साल उम्र थी, उसका कुछ पता नहीं चलता। अब पुलिस वाले फिर हैरान परेशान कि एक महिला जिससे शायद कुछ बात बन सकती थी वो मिल नहीं रही है, इसके जान पहचान वाला भी कोई नहीं मिल रहा, तो अगर कत्ल इसी महिला का हुआ तो भी हम कैसे केस सुलझाएं। लिहाजा पुलिस वाले उस हॉस्पिटल से कांटेक्ट करते हैं जहां ये स्क्रू सप्लाई हुआ था, पूछताछ करते हैं, सारे डाटाबेस को खंगालते हैं। तो हॉस्पिटल वाले इस बात की पुष्टि करते हैं कि हाँ, शकुंतला का ऑपरेशन तो उसी हॉस्पिटल में हुआ था। अब इसके बाद शकुंतला का एड्रेस वगैरह दूसरा कुछ अगर पूछा जाता है, हॉस्पिटल मना कर देता है, यहाँ से भी परेशानी बढ़ती है। लेकिन जाते जाते सीबी टॉम सर के दिमाग में आता है कि क्यों ना हम विजिटरों की लिस्ट निकलवा लें कि जो शकुंतला से मिलने आए थे वो कौन लोग थे। ये लिस्ट जब खंगाली जाती है तो इस लिस्ट में एक लड़की का नाम आता है और वो लड़की शकुंतला की बेटी अस्वती थी और ये शकुंतला के साथ नहीं रहती थी।
अब पुलिस वाले विक्टिम को खोज चुके थे कि मरने वाली तो शकुंतला है, अब कातिल को ढूंढना था। पुलिस वाले फौरन एक टीम बनाते हैं। टीम में कुछ महिला पुलिस होती हैं, कुछ बाकी और लोग होते हैं। वो अश्वती को खोजते हैं, खोजने के बाद अश्वती के पास जाते हैं। अश्वती से जब शकुंतला के बारे में पूछते हैं तो अश्वती सीधा सीधा कहती है कि शकुंतला मेरी माँ है और 2016 से गायब है। अब इतना सीधा जवाब जब पुलिस वालों के सामने पड़ा तो यहाँ से भी पुलिस वालों के होश भागता हुए, क्योंकि इस लड़की के चेहरे पे ना ही कोई टेंशन थी, ना ही ऐसी कोई बात थी जिससे पुलिस वालों की कुछ मदद हो सके। पुलिस वाले चौंकते हुए इस लड़की से पूछते हैं कि चलो तुम्हारी माँ 2016 से गायब है, तो तुमने एक भी कंप्लेन, एक भी मिसिंग रिपोर्ट दर्ज क्यों नहीं करवाई? अब इस पे अश्वती कहती है कि इस महिला से मेरा कोई संबंध नहीं था, ये महिला हमेशा मेरे प्यार के खिलाफ रहती थी, ये पापा को भी छोड़ के एक दूसरी जगह रहती थी, मैं भी इससे ज़्यादा मतलब नहीं रखती थी। अब कहाँ गई क्या गई मुझे ज़्यादा मतलब भी नहीं है, लिहाजा मैंने कोई कंप्लेन दर्ज नहीं करवाई। अब ऐसा जवाब सुनने के बाद पुलिस वालों को थोड़ा सा अश्वती पे शक होता है, लेकिन ऐसे शक के बिना पे जिसकी माँ का कत्ल हुआ उसी बेटी को उठा भी नहीं सकते थे। लिहाजा पुलिस वाले इस अश्वती की कुंडली खंगालने का फैसला करते हैं। जब कुंडली खंगालते हैं, अपने मुखबिरों को एक्टिव करते हैं, तो बड़ी हैरान करने वाली बात पता चलती है। दरअसल पता चलता है कि सच में जो अश्वती है उसका शकुंतला से कभी बनता ही नहीं था। कुछ साल पहले अश्वती ने एक लड़के से भाग के शादी की। शादी करने के बाद दो बच्चे भी हुए। बच्चे होने के बाद उस लड़के को अश्वती ने छोड़ दिया। छोड़ने के बाद वापस अपने माँ के घर पे आ गई। आने के बाद फिर दोनों में तकरार हुई और इसी बीच जो अश्वती थी उसको एक सजीत नाम के लड़के से प्यार होता है और उसके साथ वो लिव इन में शिफ्ट हो जाती है। अब ये बात जब पुलिस वाले सुनते हैं तो ये बात बड़ी अजीब लगती है कि लड़की किस तरह की है, माँ के मरने का कोई गम नहीं है, एक लड़के से प्यार करके भाग चुकी है, दूसरे के साथ लिव इन में रह रही है, माँ का कभी ख्याल तक नहीं रख रही है। हो ना हो इस पूरे मामले में यही लड़की गुनहगार है। पुलिस वाले इस एंगल पे छानबीन करते रहते हैं। इसके पहले पति के बारे में पता करते हैं, उससे पूछताछ करते हैं, लेकिन वहां से कुछ संदिग्ध नहीं मिलता। इसके बाद जिस लड़के के साथ ये लिव इन में रह रही थी सजीत, उसके बारे में पता करते हैं। जब पता करते हैं तो यहाँ से भी बड़ी चौंकाने वाली बात पता चलती है कि जो सजीत है वो तो मर चुका है। अब सजीत मर चुका, पहला पति से कुछ संदिग्ध मिला नहीं, इस लड़की से भी कुछ ऐसा मिल नहीं रहा था, इस लड़की की बातों से लग नहीं रहा था कि ये कत्ल कर भी सकती है या फिर नहीं कर सकती है। पुलिस वाले बड़े असमंजस में कि आखिर करें तो करें क्या। लेकिन इसी बीच ये सारी चीज़ें जब चलती रहती हैं, पुलिस वाले एकदम हताश निराश थे। सीबी टॉम को भी लग रहा था कि इस किस मामले में हाथ रख दिया, इतने दिन से छान कर छानबीन कर रहे हैं, जांच पड़ताल कर रहे हैं, कहीं से मामला सुलझ नहीं रहा।
ये सारी चीज़ें जब पुलिस वाले सोचते ही रहते हैं, सारी बातों को दिमाग में बैठा के दुखी मन से काम करते ही रहते हैं, हैरान रहते हैं, परेशान रहते हैं। इसी बीच किसी मुखबिर से खबर लगती है कि जो सजित है उसकी एक दूसरी बीवी भी है और वो आठ साल से शादीशुदा है। अब ये बात जब पुलिस वाले सुनते हैं तो उन्हें बड़ा अटपटा सा लगता है कि एक आदमी जिसका पहले से एक शादीशुदा जीवन हो, वो किसी दूसरी लड़की के साथ लिव इन में क्यों रह रहा था, क्या कुछ वजह थी, या फिर कहीं ऐसा तो नहीं कि जो सजित की पहली पत्नी है उसने ही बदले के लिए अश्वती की माँ का कत्ल किया हो। लिहाजा पुलिस वाले इस लड़की के बारे में पता करते हैं, उस महिला के बारे में <coughs> कि वो महिला कौन है, सजित की पहली पत्नी कौन है। पता करने के बाद बड़े खुशी मन से उस महिला से जब पूछताछ करते हैं, पुलिस वालों को लगता है कि चलो इससे पूछेंगे, एकदम फिल्मी अंदाज में कहेगी कि मुझे बर्दाश्त नहीं था कि किसी और से बात करे, ये सारी चीज़ें करे। अब इसके बाद ये अपना जुर्म कबूल कर लेगी, हमारा काम खत्म हो जाएगा। लेकिन जब इससे पूछताछ करते हैं कि क्या तुम अश्वती को जानती हो, तो ये महिला बड़े खुशी मन से बताती है कि हाँ, ये मेरे पति की, मेरे हस्बैंड की लवर थी, हम सब एक दूसरे के साथ बड़े प्रेम से रहते थे। और ये बात जब अश्वती से भी पूछा जाता है तो अश्वती खुद इस बात को स्वीकारती है कि जो सजित की पत्नी है वो अश्वती को ना केवल लाइक करती थी बल्कि काफ़ी केयर भी करती थी। अब ये बात पुलिस वालों को बड़ी गोल गोल सी लगती है। ये जो केस है, इस केस के जितने कैरेक्टर हैं वो भी इतने अजीब हैं। केस सुलझने के बजाय उलझता चला जा रहा है, सारी चीज़ें बड़ी अजीब होती जा रही हैं। अब पुलिस वालों को जब कुछ संदिग्ध नहीं लगता, कुछ अजीब नहीं लगता, तो पुलिस वाले अब एक तरह से अंधेरे में तीर चलाते हैं। अंधेरे में तीर चलाने के लिए सबसे पहले पूछते हैं कि अब अच्छा ये बताओ सारी चीज़ें तो ठीक है, सजित कैसे मरा था। अब जब ये बात पूछी जाती है तो कायदे से जो गर्लफ्रेंड थी और जो वाइफ थी, ये दोनों कहती हैं कि सजित का हार्ट अटैक हुआ था, हम हॉस्पिटल में लेके गए, वहाँ मर गया। पुलिस वालों को लगता है कि शायद हॉस्पिटल से कुछ पता चल जाए या फिर कुछ ऐसा मिल जाए, कहीं से इन दोनों में से कोई दोषी करार हो जाए ताकि हम कैसे भी करके इस मामले को सुलझा दें। पुलिस वाले उस हॉस्पिटल में जाते हैं और पूछताछ करते हैं, सारे डाटाबेस को खंगालते हैं, तो सच में जो सजित था वो हार्ट अटैक से ही मरा था। अब इसके बाद फिर से सजित की पत्नी से और अश्वती से सारी चीज़ों को घुमा घुमा के पूछते हैं कि अगर तुम्हारी माँ गायब हुई थी तो क्या इस बारे में तुमने सजित को नहीं बताया, क्या अश्वती की माँ गायब थी तो तुमने खोजने की कोशिश क्यों नहीं की। ये सारी चीज़ें जब पूछताछ करते रहते हैं तो बड़े सामान्य तरीके से लोग जवाब देते हैं। अश्वती कहती है कि मैंने सजित को बताया लेकिन अगले ही दिन सजित की मौत हो गई। सजित की पत्नी कहती है कि सजित की मौत हो गई तो फिर अश्वती से भी मेरा कांटेक्ट खत्म हो गया, तो इसकी माँ का क्या हुआ कैसे हुआ मुझे ज़्यादा मतलब नहीं है।
ये सारी चीज़ें जब करते रहते हैं पुलिस वाले और हर जगह से निराशा हाथ लगती है, लेकिन इसी बीच पुलिस वालों को एक उम्मीद की किरण मिलती है। दरअसल इस उम्मीद की किरण में ये बात एक आदमी बताता है जो कि सजित का दोस्त था। वो कहता है कि कुछ साल पहले सजित ने एक नीले रंग का ड्रम खरीदा था और मैंने देखा था कि इस ड्रम में वो किसी महिला की बॉडी रख रहा है। दरअसल जो पुलिस वाले थे सजित की कुंडली खंगाल रहे थे और वहाँ से जब ये बात निकल के सामने आई तो पुलिस वालों को काफ़ी चीज़ें अब क्रिस्टल क्लियर हो चुकी थी। कत्ल शकुंतला का हुआ था, जो कातिल था वो सजित था, लेकिन जिसका कत्ल हुआ वो तो मर ही चुका था, कातिल भी मर चुका था, तो अब कत्ल की वजह कहाँ से निकल के सामने आए। लिहाजा अब अश्वती की माँ का कत्ल हुआ था और एक दूसरा इस मामले जो इन्वॉल्व हो सकता था वो सजित की पत्नी थी। तो ये खबर जानने के बाद इन दोनों को जब उठाया जाता है, अंत में जब अश्वती और सजित की पत्नी से पुलिस सख्ती से पूछताछ करती है तो यहाँ से एक ऐसी कहानी निकल के सामने आई जिससे इंटेंशन, मोटिव, मर्डर और मर्डर करने वाला, ये सारी चीज़ें इस्टेब्लिश हो जाती हैं। दरअसल जो सजित की पत्नी है, आठ सालों से शादी हुई थी लेकिन कोई भी बच्चा नहीं था। सजित को बच्चों में बहुत ज़्यादा दिलचस्पी थी। इसी बीच सजित की मुलाकात अश्वती से होती है। अश्वती जो थी उसके पहले से ही दो बच्चे थे, लिहाजा अश्वती के बच्चों में सजित को बहुत दिलचस्पी होती है। इधर सजित की पत्नी भी धीरे धीरे हार मान जाती है कि शायद वो कभी माँ नहीं बन सकती, लिहाजा इस रिश्ते की स्वीकृति जो है वो दे देती है कि ठीक है, तुम एक लड़की के साथ रह रहे हो, उसके बच्चे के लिए रह रहे हो। अब शुरुआत में जो अश्वती की माँ शकुंतला थी उसको इस बात की जानकारी नहीं थी कि सजित जो है पहले से शादीशुदा है, लेकिन अंत में जब कुछ दिनों बाद उसको पता चला और सजित का भांडा फूटा तो वो सजित को ब्लैकमेल करने लगी और कहने लगी कि इस बारे में मैं अपनी बेटी को बताऊंगी कि कैसे तुम बस बच्चे के लिए मेरी बेटी को अपने पास रखैल बना के रख रहे हो। अब ये बात जब सजित सुनता है तो सजित को लगता है कि शायद ऐसा ना हो कि ये बात जब शकुंतला, माफ़ कीजिए, जब अश्वती को पता चले तो शायद अश्वती इस बात को जानने के बाद कहीं ना कहीं मुझे छोड़ दे और ये दोनों बच्चे मेरे पास से चले जाए। ये बार बार अश्वती की माँ शकुंतला को समझाता है, लेकिन अंत में जब शकुंतला नहीं मानती तो फाइनली ये प्लान बनाता है और इस प्लान के तहत अब शकुंतला को मारने का फैसला करता है। लेकिन मारना भी ऐसा था कि अश्वती को पता ना चले, इसलिए वो बाकायदा मौके का इंतज़ार करता है। मौका भी मिलता है, जो शकुंतला है उसे चिकन पॉक्स होता है। अश्वती को लगता है कहीं ये चिकन पॉक्स मेरे बच्चों तक ना पहुंच जाए। वो शकुंतला को छोड़ के एक दूसरी जगह रहने के लिए शिफ्ट हो जाती है। वैसे भी दोनों ज़्यादा टाइम साथ रहते भी नहीं थे, कभी कभार ही मिलते थे। इसी मौके का फ़ायदा उठा के जो सजित था वो शकुंतला का कत्ल करता है। कत्ल करके उस ड्रम में बॉडी को रखता है। बॉडी को रखने के बाद उस नदी के पास फेंक देता है। लेकिन जब वो कत्ल करके घर आता है तो उसे इस बात की इतनी ग्लानि होती है कि मैंने कत्ल कर दिया, एक माँ का मेरे हाथ से खून हो गया, मैंने अपने राज को छुपाने के लिए इतना बड़ा गुनाह कर दिया। लिहाजा वो आत्महत्या करने के लिए खुद भी दवा खा लेता है। दवा खाता है, दवा खाने के बाद उसे कुछ टाइम बाद हार्ट अटैक होता है। हार्ट अटैक में उसकी मौत हो जाती है। मौत होने के बाद अब चूंकि पति मर चुका था तो बाद में धीरे धीरे अश्वती और जो सत्यजीत की पत्नी है उन बच्चों को ठीक ठाक खुद से पालने का फैसला करती हैं और ये मामला दबा का दबा रह जाता है। चूँकि कातिल भी मर चुका था, जिसका कत्ल हुआ वो तो मर ही चुका था, ना कोई एफआईआर करने वाला था, ना कोई और कुछ करने वाला था। वो तो इस केस को सुलझाना भी नामुमकिन था, लेकिन ये केस महज दो तीन चीज़ों से सुलझा। अगर 500 के वो तीनों नोट ना मिले होते तो फिर पता ही नहीं चल पाता कि ये जो स्क्रू मिला था वो कब से कब का है। और 2016-15 के आसपास से अगर जोड़ा जाए तो 2015, 16, 17, 18, 19, इन तीन चार सालों में न जाने कितने ऑपरेशन हुए होंगे, न जाने कितने स्क्रू आए होंगे। तो जो ये मामला छः स्क्रू का था वो न जाने कितने स्क्रू का होता, न जाने कितने लोग उसमें मर जाते, न जाने कितने और उसमें पैचड़े आते। लेकिन पाँच या तीन पाँच सौ की नोटों से इस बात की पुष्टि हुई कि ये मामला 2016 का है। बाकी उस स्क्रू पे एक कंपनी का नाम लिखा था और जिस हिसाब से पुलिस ने इस केस को अलग-अलग पहलू पे जाके छानबीन की, जिस हिसाब से जांच पड़ताल की, आज भी हमारे हिंदुस्तान में इस केस की जगह-जगह नज़ीर दी जाती है, जगह-जगह मिसाल दी जाती है कि इसमें ना कोई कंप्लेन करने वाला था, ना ही पुलिस पे कोई प्रेशर था, फिर भी पुलिस ने कैसे इस केस को सुलझाया। तो फिलहाल ये थी पूरी कहानी, जिस कहानी में नोटबंदी से लेके एक 500 की नोट या फिर यूं कहें एक स्क्रू से पूरा का पूरा मामला न जाने कितने सैकड़ों किलोमीटर घूम के तब जाके खुला। उम्मीद है कहानी आपको पसंद आई होगी और पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके अपना प्यार दीजिएगा और ऐसी कहानी सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आपसे कल फिर मुलाकात होगी किसी दूसरी कहानी के साथ। तब तक अच्छे रहिएगा, खुश रहिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।